नमस्कार, आप देख रहे हैं India Public Khabar और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा। अपने तल्ख रवैये और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाने वाली बसपा सुप्रीमो Mayawati इस बार चुनाव में अपनी सक्रिय भूमिका के चलते काफी चर्चा में बनी हुई हैं। और सिर्फ चर्चा में ही नहीं बल्कि बसपा सुप्रीमो इन दिनों अपने विरोधियों के पसीने छुटाने में भी लगी हुई हैं। बता दें कि हरियाणा विधानसभा चुनाव से एक्टिव हुई बसपा सुप्रीमो Mayawati अब अपने पुराने अंदाज में नजर आ रही हैं और हर राज्य के चुनावी मुद्दों को लेकर आवाज उठाने का भी काम कर रही हैं, जिसके चलते इन दिनों सियासी गलियारों में एक बार फिर से माहौल गर्माता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि जिस तरह से बसपा सुप्रीमो Mayawati 2007 में प्रचंड बहुमत की सरकार बनाते हुए चौथी बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बनी थी, अब उस ऐतिहासिक पल को एक बार फिर से सच करने की कवायद में जुटी हुई हैं। उत्तर प्रदेश में सियासी बिसात बिछाई जाने लगी है। सभी दल सियासी रण में उतरते हुए अपनी अपनी रणनीति के तहत चुनावी बिगुल भी फूंकने का काम कर चुके हैं, तो वहीं एक दूसरे पर जमकर निशाना साधने का भी काम कर रहे हैं। सभी दल जहां चुनावी रैलियां और सभाएं करते हुए एक दूसरे पर बयानों के तीखे तीर छोड़े जा रहे हैं, तो वहीं इसी बीच बसपा सुप्रीमो Mayawati ने भी अपने विरोधियों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बता दें कि आगामी चुनावों को लेकर बसपा सुप्रीमो लगातार BJP और congress पर निशाना साधने का काम कर रही हैं। दरअसल महाराष्ट्र और झारखंड में इस समय विधानसभा चुनाव को लेकर माहौल काफी गरमाया हुआ है। बता दें कि महाराष्ट्र की सभी दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों पर 20 नवंबर को मतदान कराए जाएंगे, जबकि झारखंड में 13 और 20 नवंबर को दो चरणों के तहत मतदान कराए जाएंगे, जिसके बाद दोनों ही राज्यों में 23 नवंबर को चुनावी परिणाम सामने आएंगे, जिसके लिए सभी राजनीतिक पार्टियों ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं और सभी पार्टियां जनता के बीच पहुंचकर कई तरह के वादे भी कर रही हैं। इसी बीच बसपा प्रमुख Mayawati ने भाजपा और congress पर महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा चुनावों में मिथ्या प्रचार और वादों की भरमार लगाने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि दोनों पार्टियां चुनाव के समय लुभावने वादों में व्यस्त हैं, जबकि लोगों को जीवन की समस्याओं से राहत चाहिए, ना कि मुफ्त में चीजें। दरअसल बसपा सुप्रीमो Mayawati ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने ऑफिशियल अकाउंट पर पोस्ट करते हुए BJP और congress पर हमला बोलते हुए लिखा कि ऐसे समय में जब देश में अपार गरीबी, बेरोजगारी, महंगाई और कृषि, शिक्षा, स्वास्थ्य, सड़क, बिजली, साफ पानी और कानून व्यवस्था जैसी मूलभूत जरूरतों के जबरदस्त अभाव से करोड़ों का जीवन त्रस्त है, लेकिन इसके बावजूद भाजपा व congress और इनकी सरकारें ज्यादातर आरोप प्रत्यारोप तथा महाराष्ट्र और झारखंड विधानसभा आम चुनावों के मद्देनजर फिर से रेवड़ी व लुभावने वादों, घोषणाओं में ही व्यस्त हैं, जबकि लोग जीवन के जंजालों से मुक्ति के लिए स्वाभाविक तौर पर रेवड़ी नहीं बल्कि रोजगार की मांग कर रहे हैं। आगे बसपा सुप्रीमो ने लिखा कि हिमाचल प्रदेश व कर्नाटक में congress सरकार की जनता से वादा खिलाफी जग जाहिर है, जबकि यूपी समेत भाजपा सरकारें ज्वलंत मुद्दों पर से ध्यान भटकाने के लिए जुगाड़ की राजनीति कर रही है। वे कर्म को धर्म नहीं मानकर धर्म के ही कार्यक्रमों में व्यस्त नजर आती है, जो चुनावी वादा खिलाफी नहीं तो और क्या है। आगे बसपा सुप्रीमो ने लिखा कि इसलिए बसपा चुनाव में जनता को गुमराह करने वाला कोई घोषणा पत्र कभी जारी नहीं करती है, बल्कि गरीबों बेरोजगारों के प्रति ईमानदारी के साथ ही कार्य करती रहती है और अपना संवैधानिक दायित्व व राजनीतिक धर्म मानकर कार्य करती है और सरकार बन जाने पर ऐतिहासिक व बेमिसाल कार्य करके भी दिखाती है। बसपा सुप्रीमो के इन बयानों से साफ है कि आगामी चुनावों को लेकर बसपा पूरी तरह से अपने विरोधियों को घेरने के मूड में है, जिसके चलते बसपा सुप्रीमो Mayawati ने न सिर्फ BJP बल्कि congress पर भी निशाना साधने का काम किया है। साथ ही BJP और congress दोनों पर ही जनता के बीच झूठे वादे और घोषणाएं करने का भी आरोप लगाया है। इससे पहले हरियाणा की नायब सिंह सैनी सरकार और कर्नाटक की सिद्धारमैया सरकार के कोटे में कोटा लागू करने वाले फैसले पर भी Mayawati फायर हो उठी थी। बता दें कि हरियाणा में BJP के नेतृत्व में नायब सिंह सैनी मुख्यमंत्री हैं, तो वहीं कर्नाटक में congress के नेतृत्व में सीएम सिद्धारमैया की सरकार है और दोनों ही राज्यों की ओर से कोटे के भीतर कोटा लागू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी जा चुकी है, जिसको लेकर भी बसपा सुप्रीमो Mayawati ने दोनों ही पार्टियों को एक ही थाली के चट्टे-बट्टे करने के साथ ही BJP और congress से समाज व संविधान को खतरा होना भी बताया था। बता दें कि बसपा सुप्रीमो Mayawati की सियासत का स्वर्णिम काल साल 2007 था, जब उत्तर प्रदेश में पहली बार प्रचंड बहुमत की सरकार आई थी और जिसका श्रेय खुद बसपा की मुखिया Mayawati को दिया गया था। Mayawati साल 2007 में चौथी बार उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री बनी थी, जिसे उनकी सियासत का स्वर्णिम काल कहा गया था। जिस तल्ख तेवर और बेबाक अंदाज के साथ बसपा सुप्रीमो Mayawati ने 2007 में ऐतिहासिक जीत दर्ज करते हुए प्रचंड बहुमत की सरकार बनाई थी, अब बसपा सुप्रीमो उसी तीखे और तल्ख भरे अंदाज में नजर आ रही हैं, जिसे देखते हुए माना जा रहा है कि बसपा सुप्रीमो न सिर्फ यूपी उपचुनाव बल्कि आगामी 2027 के चुनाव के लिए भी पूरी तरह से एक्टिव मोड में आ चुकी हैं, जिसके चलते वो BJP और congress समेत अन्य सभी पार्टियों पर लगातार हमलावर भी हैं, जिसके लिए BJP और congress दोनों के ही होश भी उड़े हुए देखे जा रहे हैं। यानी कि साफ है कि बसपा सुप्रीमो ने एक बार फिर से अपनी सुस्त हो चुकी राजनीति को हवा देते हुए चुनावी मोर्चा संभाल लिया है, क्योंकि बसपा सुप्रीमो Mayawati न सिर्फ यूपी उपचुनाव बल्कि अब हर राज्य में होने वाले चुनावों को लेकर काफी सक्रिय हो चुकी हैं, जिसके बाद देखना दिलचस्प होगा कि आगामी विधानसभा चुनावों के साथ ही यूपी में होने वाले उपचुनाव में बसपा सुप्रीमो Mayawati BJP, congress और सपा समेत अन्य सभी पार्टियों में सबसे ज्यादा किसका खेल बिगाड़ने का काम करेंगी और आगामी यूपी उपचुनाव में बसपा सुप्रीमो Mayawati के इस एक्टिवनेस का असर चुनावी परिणाम में कितना पड़ेगा, यह भी देखना काफी अहम होने वाला है। फिलहाल आपको क्या लगता है कि क्या बसपा इन उपचुनावों में अपनी अच्छी पकड़ बनाते हुए सभी राजनीतिक पार्टियों का खेल बिगाड़ने में कामयाब होगी या फिर बसपा खुद लोकसभा चुनाव की तरह ही बैकफुट पर ही रह जाएगी? कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ ही अगर अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।